हेलो एवरीवन, आप सभी को नमस्ते। तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ पापड़ी वाली पूड़ी। तो ये पूड़ी बहुत ही खास्ता और यम्मी बन के तैयार होता है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ लिया है एक कप पानी। अब इसमें हम डालेंगे रिफाइन ऑयल। रिफाइन ऑयल आप पाँच छः चम्मच डाल सकते हैं। मैं अभी अंदाज़ा से ही यहाँ डाल दे रही हूँ। अब डालेंगे सफ़ेद वाला नमक और ये काला नमक है, फिर अजवाइन, और यहाँ देखिए ये कलौंजी है और अजवाइन है। मेरे पास अलग से कलौंजी था नहीं, मिक्स किया हुआ था तो मैं वही डाल दी। और यहाँ एक छोटी चम्मच जीरा, फिर कसूरी मेथी और ये हल्दी पाउडर, और फिर मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है। और ये है मैदा। मैं टोटल यहाँ चार कप मैदा डालूँगी। मैदा को चाल कर ही डालना है। तो दोस्तों, ये पूड़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। जब आप इसे घर पे बना के रखोगे तो फिर आपको इसके आगे बिस्किट एकदम फीका लगेगा खाने में। अब यहाँ मैदा को अच्छी तरह से करेंगे मिक्स, क्योंकि हमने पहले एक कप पानी इसमें डाल रखा था और रिफाइन ऑयल सब भी डाला है। तो पहले मैं अच्छी तरह से यहाँ सभी मैदा को मिक्स कर लूँगी, मसाले मैदा को। उसके बाद ज़रूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी लेकर हम यहाँ पर इसे गूँथेंगे। आटा से थोड़ा सख्त कड़ा होना चाहिए। जो रोटी बनाने वाली आटा गूँथते हैं उससे थोड़ा सा कड़ा होना चाहिए इसका आटा। तो चलिए हम यहाँ पर अब आटा को अच्छी तरह से गूँथ लेंगे। तो दोस्तों, जब तक हमारा आटा गुथा रहा है तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए, क्योंकि अभी मेरा चैनल बहुत ही डाउन में जा रहा है। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए। अब इस डो को पंद्रह मिनट रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा डो बनकर इस तरह से हो गया। अब इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो चलिए हम अब इससे पूड़ी बनाना स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा इस डो को और मैश कर लेंगे ताकि ये मुलायम हो जाए, ताकि पूड़ी बेलने में आसानी हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इतना बड़ा लोई लिया है। अब हम इसे बेलेंगे और जब भी हम इसे बेलेंगे तो एकदम पतला सा इसे बेलना है, बहुत ही पतली, पूरा रोटी का जैसा बड़ा सा इसे बेल लेंगे। आप चाहे तो छोटी छोटी लोई लेकर भी इसे छोटा छोटा बेल सकते हैं, लेकिन मैंने इसे बड़ा सा बेल कर और कुकीज़ कटर से मैं यहाँ पर इसे कट कर दूँगी, ताकि एक बार में देखिए इतना सारा पूड़ी बन के तैयार हो जाएगी। और इसे बहुत ही पतला बेलना है, एकदम पतला।
इस पूड़ी को जब आप घर में बना के रख लेंगे ना तो आप इससे papdi chat भी बना सकते हैं, बटाटा पूरी भी बना सकते हैं और चाय वगैरह के साथ में भी इसे खा सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। यह बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके आगे आप बिस्किट, नमकीन बिस्किट को भी भूल जाएँगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने फोक की सहायता से थोड़ा थोड़ा यहाँ छेदा कर दे रही हूँ ताकि हमारी पूड़ी फूले ना। अगर ये फूल जाएगी तो ये मुलायम पूड़ी की जैसी हो जाएगी। अब हम यहाँ पे तेल को गर्म करेंगे। अब एक पूड़ी डाल के हम ट्राई कर ले रहे हैं। तो अभी तेल मेरा पूरा गर्म हो चुका है। अब हम सारी पूरी को इस तरह से ऐसे डालेंगे और इस तरह से पलट पलट के इसे चारों तरफ़ से पूरा अच्छी तरह से सेक लेना है। और गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पे इसे तलोगे तो ये पतली पूड़ी होती है, इसलिए ये जल जाएगी। इसलिए मीडियम पर ही रखें या तो फिर आप थोड़ा सा कम भी कर सकते हो और। तो चलिए मैं ये देखिए फिर से दूसरा स्टेज वाली पूड़ी बना के तैयार कर रही हूँ। तो दोस्तों आप इस पूड़ी को महीनों स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल ही ख़राब नहीं होती है। तो मैंने आधे डो से पूड़ी बनाई हूँ और आधे डो से चलिए नमकीन बनाते हैं। तो इसके लिए भी मैंने एक बड़ी सी रोटी बेल ली है और फिर मैं इसे इस तरह से कट करूँगी और नमकीन का शेप यहाँ पर देंगे इसमें। तो दोस्तों इस डो से आप नमकीन की कोई और भी शेप बना सकते हैं, आप मोटी वाली भी नमकीन बना सकते हैं या तो फिर पतली वाली भी नमकीन बना सकते हैं, लंबे वाले भी नमकीन बना सकते हैं। आप चाहो जो भी शेप में बनाना चाहो इस डो से आसानी से बन के तैयार हो जाता है। तो मैंने इस तरह से बनाया है। तो ये देखिए चार कप मैदा से मैंने इतना सारा नमकीन और इतना सारा पूड़ी बना के तैयार कर ली हूँ। अब मैं इसे स्टोर करके रख दूँगी, देखती हूँ कितना दिन चलता है अभी। तो ये देखिए हमारा पूड़ी बहुत ही खास्ता बना है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी घर पे बनाओगे और खाओगे इसे। तो जाते जाते दोस्तों मैं यही कहूँगी कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें।